सोचिए क्या हो अगर आप कोई बीच पे घूम रहे हो समुंदरी किनारे पे और आपको ऐसा लगे कि आपका पैर कोई नीचे से खीच रहा है ऐसे ही कुछ लोग experience किये हैं जब वो गए हैं गुजरात के famous दुमास बीच पे कुछ लोग इन सब बातों पे मजाक ओडाते हैं मगर जिन लोगों ने उस बीच पे paranormal activities को महसूस किया है उनके तो इस बीच के नाम सही पसीने शूड जाते हैं आज आप इंडिया के third सबसे haunted place के बारे में जानने वाले हो ये सुनके आपके मन में of course आ रहा हो कि first second कौन सा है तो पहला है राजस्थान का भांगर fort second में है राजस्थान का कुलधारा और third में है ये दुमास बीच जहां पे लोगों ने कई आत्माओं का presence फिल किया है दुमास बीच जो कि गुजरात राज के सूरत से लगबग 21 किलोमेटर दक्षिन पच्चिम में सागर के किनारे मौजूद है ये दिखने में बहुत खुबसूरत है और इसका खुबसूरती बहुत फेमस है और बहुत लोग इसका तारीव भी करते हैं और बहुत लोग इसके नाम से ही डड़ते हैं इस बीच का पूरा हिस्ट्री तो क्लियर नहीं है बट ये तो पक्का है कि अभी के टाइम पे बहुत लोग वहाँ पैरनॉर्मल चीजों को अनुवक किये हैं वो कहते हैं कि रात को वहाँ जाने पे एक फुसपुसाट की साउंड आती है ये ऐसा एक घोस्टली एको आता है इस बीच के बगल में एक समशान घाट है और उसे भी लोग हांटेड बोलते हैं और इस बीच को लेके कई लोग के मन में ऐसा खौफ बन गया है कि शाम के पांच बजे के बाद भी बहुत लोग यहां नहीं आते यहां के पास वाले रोड पे बगल में शमशान है वो तो एक फैक्ट है ठीक है पर दूसरी बात यह है कि यह जो दुमास बीच है यही पहले according to वहां के पहले वाले लोग वो शमशान था वो पहले शमशान हुआ करता था और इसलिए वहां का सैंड काला है बहुत साल से रहने वाले जो लोकल लोग है वो यह कहते है अंधेरे के बाद उस बीच से कही लोगों को चिलाने की आवाज सुनाई देती है और रात के समय में कुटों की रोने की आवाज सुनाई देती है वहाँ कोई कुट्टा अगर मौजूद नहीं है तब भी ऐसा लएगा कि कहां से आ रहा है साउंड एकदम आप यहाँ खड़े हो सामने सा आ रहा होगा साउंड वहाँ पे कोई अनिमल होगा ही नहीं और जो रियल कुट्टे हैं वो रोने लगते हैं जो की रात को जाके इस बीच पे एक्सपरिमेंट किये भी है रहे के फॉरेन के बहुत सारे पारनॉर्मल इंविस्टिगेटर इंडिया के बहुत लोग सब एक्सपरिमेंस किये हैं यहाँ पे रात के टाइन जाके और रहे के और बहुत लोग को कुछ फील होता है और बहुत लोग को कुछ नहीं भी दिखता है बाकी बस प्रिजन्स ही फील होता है और साल के कुछ स्पेसिफिक टाइम में ये सबसे ज़्यादा एक्टिव रहते हैं according to some paranormal investigators और आप हमेशन उटिसके होंगे का पास्ट काला होता है और अभी होने का प्रिजन्स होने और व 도 यह सब मिला के इस पूर्णटी होनाती है एक हांटेड टूरिस्ट स्पार्ट की तरह तो ये था दुमास बीच के बारे में कुछ मिस्टिरियस फैक्ट्स वडियो लाक्शन कमेंट जरू करना और चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर आउन कर लेना